जय श्री राधे भक्तों। साल 2022 में 3 मई को आ रही है अक्षय तृतीया, यानी कि आखा तीज, बहुत ही शुभ संयोग में। भक्तों, इस दिन पंचग्रहों के सात महायोगों का निर्माण हो रहा है। तिथि और नक्षत्र का संयोग 24 घंटे होने से आप पूरे दिन खरीदारी और अपना निवेश कर सकते हैं। इस बार अक्षय तृतीया पर सूर्य, चंद्र और शुक्र उच्च राशि में और गुरु और शनि अपनी राशि में रहेंगे। इसके साथ ही बन रहा है केदार, शुभ कर्तरी, उभयचरी, विमल, सुमुख, शोभन और मातंग योग। भक्तों, अक्षय तृतीया पर ग्रहों और योगों के इस महासंयोग से बहुत ही शुभ स्थिति निर्मित हो रही है। मंगलवार को तृतीया तिथि होने से सिद्धि योग का निर्माण हो रहा है, जो सभी कार्यों में व्यक्ति को सफलता दिलाता है। अक्षय तृतीया के दिन आप जो भी खरीदारी करते हैं, दान पुण्य करते हैं, इनका जो फल होता है वो अक्षय होता है, यानी कभी भी समाप्त नहीं होता। भक्तों, साल 2022 में अक्षय तृतीया शुरू हो जाएगी 3 मई को सुबह के पांच बजकर के अड़तीस मिनट से और खत्म होगी तृतीया तिथि 4 मई को सुबह के सात बजकर के उनसठ मिनट पर। अक्षय तृतीया के पूजन का जो शुभ मुहूर्त है तो 3 तारीख को सुबह के पांच बजकर के उनतालीस मिनट से दोपहर के बारह बजकर के अठारह मिनट तक का होगा। बहुत शुभ संयोग बनने के कारण पूरे 24 घंटे आपको इस अक्षय तृतीया पर मिल रहे हैं खरीदारी के लिए।
अक्षय तृतीया पर जहां एक ओर खरीदारी बहुत शुभ फलदायी होती है, वहीं दूसरी ओर दान और पूजन का भी बहुत विशेष महत्व होता है।
भक्तों, कुछ विशेष कार्य हैं जो इस दिन हमें जरूर करने चाहिए, बहुत ही पुण्यदायी होते हैं ये कार्य।
चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली चीज, इस दिन पूरे विधि विधान के साथ आप कीजिए पूजन। मित्रों, श्रीहरि का, माता लक्ष्मी का पूरे विधि विधान के साथ आप पूजन कीजिए। माता लक्ष्मी के विशेष मंत्रों का जाप कीजिए, श्री सूक्त का पाठ कीजिए या कनक धारा स्तोत्र का पाठ कीजिए। मित्रों, कनक धारा स्तोत्र माँ लक्ष्मी का वो शक्तिशाली स्तोत्र है जिसके द्वारा शंकराचार्य जी ने सोने के आंवले की वर्षा कराई थी, तो बहुत ही प्रभावशाली होता है कनक धारा स्तोत्र। श्री सूक्त के पाठ के विषय में अधिक जानकारी के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए हमारे लिंक में जाकर के देख सकते हैं। तो इस दिन श्री सूक्त, कनक धारा स्तोत्र, माँ लक्ष्मी के विशेष मंत्रों का जाप पाठ आप कीजिए, आपके जीवन में माँ लक्ष्मी की कृपा निश्चित तौर पर आएगी। इसके अलावा इस दिन भगवान विष्णु के दशावतार की कथा सुनना और रामचरितमानस के अरण्य कांड का पाठ करना बहुत ही शुभ फलदायी माना जाता है, तो ये कार्य भी आप जरूर कीजिए। अगला कार्य जो आपको अक्षय तृतीया के दिन करना चाहिए वो है जल पात्र का दान। मित्रों, अक्षय तृतीया पर दान का बहुत महत्व होता है और विशेष तौर पर शीतल वस्तुओं के दान का, जो कि ग्रीष्म काल में आपको शीतलता दे सके, ऐसी वस्तुओं का दान बहुत प्रभावशाली माना जाता है। तो इस दिन आप कोई जल का पात्र यानी ग्लास या पानी से भरा हुआ घड़ा आप अगर दान करते हैं तो आपके जीवन में शुभता आती है और इसके साथ ही ये दान आपके जीवन में ब्रह्मा, विष्णु और महेश की कृपा बनाते हैं और पितरों को भी अक्षय तृप्ति होती है। इसके साथ ही नवग्रह की भी शांति होती है। तो ये एक दान आप जरूर कीजिए। इसके बाद जो अगला कार्य आपको अक्षय तृतीया के दिन करना चाहिए वो है गौ माता की सेवा। मित्रों, गुड़ का दान करें और जल में गुड़ मिला करके गाय माता को अगर आप पिलाते हैं या फिर मीठी रोटी बना करके गाय माता को खिलाते हैं तो ये आपके जीवन में बहुत शुभता लेकर आएगा। अगला कार्य जो आपको अक्षय तृतीया के दिन करना चाहिए तो थोड़ी सी जौ लेकर के भगवान विष्णु के चरणों में रखें और भगवान विष्णु का पूजन करें। तो पूजन के समय आपको ये कार्य करना है। इसके पश्चात जौ को लाल वस्त्र में लपेटकर तिजोरी में रख दें। जौ को मित्रों कनक यानी सोने के समान माना जाता है और जौ का दान भी स्वर्ण के दान के समान कहा गया है। अक्षय तृतीया पर सोना नहीं खरीद पा रहे हैं तो जौ से ये कार्य आप जरूर कीजिए, इससे आपके जीवन में शुभता आएगी। अगला कार्य जो आपको इस दिन करना चाहिए वो है अन्नदान। मित्रों, अन्नदान बहुत पुण्यदायी माना जाता है। इस दिन अगर आप अन्न का दान करते हैं तो अक्षय पुण्य आपके जीवन में आता है। तो आप अपने आसपास के किसी भी जरूरतमंद व्यक्ति को या ब्राह्मण को अपनी सुविधा के अनुसार चावल, आटा या कोई भी अनाज दान में दे सकते हैं, जितना भी आपको सुविधाजनक हो उतना। तो मित्रों, अक्षय तृतीया के दिन जरूर कीजिए ये काम। हम आशा करते हैं ये जानकारी आपके लिए उपयोगी होगी। नमो नारायण।